हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, बहुत सारी दुविधा की स्थितियाँ बनी हुई हैं कि तुलसी विवाह हम किस दिन करें, चार तारीख को करें या फिर पाँच तारीख को करें। तो इस वीडियो में आपकी ये दुविधा दूर होने वाली है। और हाँ, तुलसी विवाह नहीं जैसे कि करते हैं और व्रत नहीं रख पाते हैं, तो फिर क्या तुलसी विवाह के लिए व्रत रखना ज़रूरी है या नहीं ज़रूरी है? क्योंकि देखिए, एकादशी का व्रत इतना छोटा व्रत नहीं होता है कि हर कोई बहुत आराम से रख सके। तो तुलसी विवाह करने के लिए व्रत रखना ज़रूरी है नहीं है। दूसरी चीज़ कि तुलसी विवाह को किस श्रेष्ठ मुहूर्त में करना चाहिए, श्रेष्ठ मुहूर्त, शुभ मुहूर्त क्या है वो जानेंगे। चलिए, एक एक चीज़ को मैं पूरे विधि विधान से आपको बताऊंगी, नियम से बताऊंगी और आप भी खूब ध्यान से सुन करके और तब करिएगा। सबसे पहली चीज़ कि एकादशी तिथि शुरू हो रही है। देखिए, मैंने लिखा नहीं, मैं मोटे तौर पे आपको समझा दे रही हूँ, आप समझिएगा। तुलसी विवाह तीन तारीख गुरुवार को शुरू हो जा रहा है, सॉरी एकादशी तिथि तीन तारीख गुरुवार को प्रारंभ हो जा रही और कब तक रह रही है तो चार तारीख को, यानी कि चार तारीख शुक्रवार को छः बजकर आठ मिनट तक रह रही है। अब आप एक चीज़ समझिए, तुलसी विवाह करने का जो शास्त्रों में श्रेष्ठ समय बताया गया है वो एकादशी को बताया गया है। मैं बताती हूँ ऐसा क्यों। देखिए, कई स्थानों पे, यानी कि कई जो हमारे वेद पुराण है उसमें बताए गए हैं कि जैसे श्रीहरि जागते हैं वैसे हम उनका विवाह करा देते हैं माता तुलसी के साथ, तो हम उनके सबसे प्रिय भक्त, प्रिय मतलब कि उनकी कृपा हमें मिल जाती है। तो यदि तुलसी विवाह करने का सबसे बढ़िया जो मुहूर्त है वो अगर आपको चाहिए तो शुक्रवार चार तारीख को शाम छः बजकर आठ मिनट तक तुलसी विवाह करा डालिए। उससे पहले चार बजे पाँच बजे तक अपनी तैयारियां कर लीजिए, छः बजकर आठ मिनट तक उनका विवाह करा दीजिए। तो सबसे अच्छा मुहूर्त एक बार फिर बताती हूँ, छः बजकर चार आठ मिनट तक चार तारीख शुक्रवार को है। लिखा नहीं मैंने, आप बहुत अच्छी तरह से इसको समझ लीजिए। तो कुछ सामग्रियों की भी आवश्यकता होती है, जैसा कि जानते हैं आप कि फूल मालाएं चाहिए उनका भगवान जी को, जैसे कि हमारी शादियां होती हैं तो उनमें भगवान जी को जयमाले वगैरह कराए जाते हैं, हमें जयमाले कराए जाते हैं तो भगवान जी को भी जयमाला करना होता है। हल्दी और मेहंदी वगैरह भी लोग लगाते हैं, चूँकि मैंने तो बहुत साधारण तरीके से आपको वीडियो बनाई बनाई और बताई है। बहुत शास्त्रोक्त विधियों का मैंने ध्यान रखा है, एक एक विधि स्टेप बाय स्टेप। देखिए, कोई ना पूरे जीवन भर पूजा करता है, कोई लाभ नहीं कर, होता है, कोई साल छः महीने से करता है, एक दो बार करता है उसको लाभ होता है। तो बस वही कारण है, वही चीज़ें हैं, समझिएगा बात को कि जब बहुत अच्छी तरह से आपको चीज़ें बताई जाती हैं एकदम शास्त्रोक्त विधि से, तो ठीक एकदम मतलब एक साधारण सी कहावत है कि जब हथौड़ा लोहा गर्म हो तो हथौड़े की चोट करनी चाहिए। तो ठीक एकदम शास्त्रोक्त विधि से करेंगे ना तो पूजा पाठ आपके ऊपर लगने लगता है। तो ठीक उसी तरह का मैंने तुलसी विवाह करके आपको दिखाया। वीडियो नहीं देखे हैं तो फटाफट ज़रूर देखिएगा।
तो कब करना है ये तो मैंने बता दिया, क्योंकि एकादशी का व्रत यदि आप रखते हैं तो भी चार तारीख को रहिए और तुलसी विवाह भी आप चार तारीख शुक्रवार को करेंगे। चलिए ये बात तो स्पष्ट हो गई आपकी। अब तुलसी विवाह के लिए हल्दी, मेहंदी और कुछ लोग चावलों का प्रयोग करते हैं, कुछ गेहूं का प्रयोग करते हैं, देख लीजिएगा जैसा होता हो। रक्षा चाहिए भगवान विष्णु के लिए पीले कपड़े चाहिए, माता तुलसी के लिए लाल चुनरी चाहिए, सुहाग सामग्रियाँ जो भी चढ़ाए वो चढ़ा दीजिएगा। अगली चीज़ है कि जैसे कलश रखने के लिए आप दीप कलश रख सकते हैं या फिर एक नारियल लाइए, नारियल पे रक्षा लपेटिए, एक कलश तैयार कीजिए, बस यही सारी चीज़ें हैं। थोड़ा गन्ने वगैरह मिल जाते हैं तो मंडप तैयार कर दीजिए, इस तरह से करके और आप बना दीजिए एक मंडप और तुलसी जी का विवाह कर दीजिए। विवाह के पहले आप सुहागिन रहें या कुंवारी हैं, अच्छी तरह से तैयार हो जाइए, चूड़ियाँ पहन लीजिए, साड़ी सूट जो भी डालते हैं वो पहन लीजिए। पहनने के बाद बहुत अच्छी तरह से यदि संभव हो तो घर के आसपास में महिलाएं हैं तो आप उनको भी बुला लें, गीत गाना, मतलब ये सारी चीज़ें करके बहुत धूमधाम से उनका विवाह किया जाता है। विभिन्न तरह के पकवान बनाए जाते हैं, तो ये पकवान बनाए जाते हैं। कुछ चीज़ें ज़रूर चढ़ाई जाती हैं, जैसे कि सिंघाड़े वगैरह चढ़ाए जाते हैं, कन्ना चढ़ाया जाता है और जो भी मौसमी फल मिल जाए वो चढ़ाई जाती है, मिठाइयाँ चढ़ाई जाती हैं। मिठाइयों में एक चीज़ का ध्यान रखा जाता है कि एकादशी को देवताओं का भी उपवास होता है, तो इसलिए एकादशी को ना हम भोग में भगवान को अनाज नहीं लगाते हैं। तो एकादशी में भगवान को भोग में अनाज नहीं लगाते हैं, लेकिन कुछ स्थानों पे तुलसी विवाह के उपलक्ष्य में अनेक तरह के अनाज के पकवानों का भी भोग लगाया जाता है। तो देख लीजिएगा, पारिवारिक परंपरा यदि है अनाज के पकवानों की तो आप बना लीजिएगा। हमारे यहाँ जो दूध की मिठाइयाँ वगैरह होती हैं उन्हीं का भोग लगाया जाता है। तो यदि शास्त्रों की बात जाने तो आज एकादशी पे भगवान का उपवास होता है, तो ऐसे में हमें उपवास वाली चीज़ों का ही भोग लगाना चाहिए। साबूदाने की खीर बनाकर भोग लगा सकते हैं, मखाने की खीर बनाकर भोग लगा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है बना लीजिएगा, कुछ न कुछ बना करके और भगवान को अच्छी तरह से पूजा प्रार्थना करके भोग लगा दीजिएगा। 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप आप तुलसी विवाह करने के बाद जरूर कीजिएगा। देखिए गीत गाना जो भी होता है वो तो करेंगे ही, लेकिन साथ साथ हमें अपने भाग्य को भी उज्जवल करना है, तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस तरह के मंत्रों का जप आप करते रहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। जैसा कि मैंने कहा ना कि शुभ समय शुभ मुहूर्त में जब कुछ करते हैं तो बढ़ करके चौगुना फ़ायदा उसका मिलता है, तो कर लीजिएगा। अब देखिए एकादशी का व्रत जो है उसके नियम तो बहुत कड़े होते हैं, हर कोई नहीं रख सकता है। द्वादशी तिथि में चावल नहीं खाना, ब्रह्मचर्य का पालन करना, सूर्यास्त से पहले भोजन करना, तो तमाम तरह के नियम होते हैं। फिर दसवीं एकादशी, फिर द्वादशी, तीन दिनों का लगभग ये व्रत हो जाता है, तीन तरह से नियमों का पालन करना पड़ता है। तो ऐसे में तुलसी विवाह जो करते हैं तो उनको व्रत रखना चाहिए या नहीं, तो देखिए बिल्कुल स्पष्ट बात मैं बता रही हूँ।
यदि आप एकादशी का व्रत धारण करते हैं तो आप धारण कीजिए, बाकी सिर्फ आप तुलसी विवाह करना चाहते हैं तो उसके लिए व्रत रखने की आपको बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। संभव हो तो आप दिन भर जो है वो मीठे भोजन करके, यानी कि रोटी कुछ मीठे के साथ, पराठे कुछ मीठे के साथ इस तरह खा लें। और और अधिक नहीं रहा जाता तो सेंधा नमक डाल करके आप खाना खा लें। लहसुन प्याज बिल्कुल त्याग दीजिएगा आज। शाम को तुलसी जी का विवाह करने के बाद आपकी जो इच्छा हो खा सकते हैं, मतलब सात्विक ही खाना खाइएगा, कोशिश कीजिएगा तो ये कर लीजिएगा। और यदि शरीर में शक्ति है तो आप जो है एकादशी का व्रत धारण कीजिए, नहीं शक्ति है तो बिल्कुल खाना खाइए आराम से, एकदम आराम से मज़े से खाना खाइए। शाम को तुलसी जी का विवाह कराइए, उसके बाद आप अपना धूमधाम से जो भी घर में बनने वाला खाना है उसको खाइए, आराम से रहिए। तो तुलसी विवाह के लिए व्रत रखने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है, कंफ्यूज मत होइए। बहुत सारी बच्चियां और बहुत सारी हमारी बहनें प्रश्न कर रही हैं कि दीदी तुलसी विवाह के लिए व्रत रखें, क्या करें क्या नहीं करें। सो मुहूर्त बता दीजिए, तो एक बार फिर बता देती हूँ कि चार तारीख को शुक्रवार को शाम को छः बजकर आठ मिनट तक पहले से अपनी तैयारियां कर लीजिए, चौकी तैयार कर लीजिए। और एक बार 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 आपसे कह रही हूँ, पूजा विधि देख लीजिएगा, क्योंकि बाद में पछताना पड़ेगा। कोई साल भर, दो साल, चार साल से पूजा करता है लेकिन वो सही तरीका, सही विधि नहीं जानता है, और वही कोई कुछ दिनों से करता है लेकिन शास्त्रोक्त विधि, सही विधि से करता है तो पूजा लगने लगती है घर पे, परिवार पे, उस व्यक्ति पे। तो ठीक सटीक लगने वाली पूजा कीजिए जो आपके परिवार पे लगे। तो विधि मैं बता चुकी हूँ और आप margdarshan परिवार का हिस्सा हैं तो चीज़ों को समझिए, विधियों को बहुत अच्छी तरह से ध्यान से देखिए दोस्तों। और हाँ, वीडियो कैसी लगी बता दीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ इस तरह के वीडियो के साथ। धन्यवाद। हर हर महादेव।